नमस्ते प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप अपने घर वालों को और अपने आसपास के लोगों को समय समय पर हाथ धोने और घर से बाहर निकलते समय मास्क पहनने के लिए ज़रूर याद दिलाते होंगे। ये ज़रूरी है क्योंकि कोरोना से हमें दूरी बनाए रखनी है। तो चलिए बढ़ते हैं आज की वर्कशीट की तरफ। आज दिन है वीरवार और तारीख है 26 नवंबर 2020। ये तारीख भारत के इतिहास में एक विशेष महत्व रखती है क्योंकि हर साल हम 26 नवंबर को मनाते हैं भारत का संविधान दिवस। संविधान क्या है? सबसे पहला सवाल, संविधान है भारत के हर नागरिक के अधिकार और कर्तव्यों का लेखा जोखा जिस किताब में लिखा गया है उसे हम कहते हैं संविधान। अर्थात भारत को चलाने के लिए सभी भारतीयों के उनके काम के हिसाब से जो भी नियम और कानून बनाए गए हैं, जो भी अधिकार और कर्तव्य समझाए गए हैं, उनको बनाने का कार्य 26 नवंबर 1950 को संपन्न हुआ था और ये काम किया था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने। तो संविधान दिवस मनाया जाता है उसी संविधान की किताब के पूरा होने की खुशी में। तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी को भारत के संविधान का जनक माना जाता है क्योंकि उन्होंने ही ये काम पूरा किया था। 26 नवंबर का दिन भारत में संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस दिन 26 नवंबर को वर्ष उन्नीस सौ उनचास में संविधान द्वारा, संविधान सभा द्वारा भारत के संविधान को स्वीकार किया गया था, जिसे फिर जन 26 जनवरी 1950 को लागू किया गया था। यानी कि उस किताब में लिखे गए सभी नियमों, कानून, अधिकार और कर्तव्यों को 26 जनवरी 1950 से पूरे देश में अप्लाई कर दिया गया था। ये बिल्कुल वैसे ही है कि हमें अपने देश को चलाने के लिए जो जो पॉलिसीज़, जो जो रूल्स, रेगुलेशंस चाहिए वो बनाए गए थे और उन्हें फिर यूज़ करना शुरू किया गया था 26 जनवरी 1950 से। तो चलिए आज की हमारी वर्कशीट है थप रोटी थप दाल पर, जो कि आपकी हिंदी की वर्कशीट है और ये WORKSHEET NO. है 118। तो आज हम एक लघु नाटक थप रोटी थप दाल के बारे में जानेंगे। यह बच्चों के खाने के खेल से जुड़ा हुआ नाटक है। सभी बच्चे इस नाटक को अच्छे से पढ़िए और फिर नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो चलिए पहले थोड़ा सा इस लघु नाटिका के बारे में जान लेते हैं। मुन्नी अपनी माँ के पास से आई घी, दाल, दही, साग, चीनी, मक्खन आदि चीज़ें ले आती है। उनके साथियों को रोटी का खेल खेलने के लिए बुलाती है।
मुन्नी उसके, उसकी सहेली नीना से कहती है, चुन्नू और टिंकू को बाज़ार से सब्ज़ी लाने का काम देंगे। तब नीना कहती है, नहीं नहीं, इनसे दाल बनवाएँगे, क्योंकि जब उन्हें आग तक जलानी नहीं मालूम, तब मज़ा आएगा। मुन्नी सरला को मट्ठा चलाने का काम देती है और तरला को रोटी बनाने में मुन्नी की मदद करने के लिए कहती है। तब नीना कहती है कि वह बिल्ली बनकर बाकी लोगों की चीज़ें खा जाएगी। चुन्नू और टिंकू बाज़ार से सब्ज़ी लेकर आते हैं और दाल पकाने की तैयारियाँ करते हैं। तरला और सहेलियाँ गाना गाकर रोटी बनाते हैं। फिर वह खाना परोसने लगते हैं। मुन्नी बच्चों से कहती है कि रोटी और दाल खाकर देखो कि खट्टा है या मीठा। बच्चे आधा खाना खाते हैं और आधा छींके में रख देते हैं और फिर वह सो जाते हैं। नीना बिल्ली बनकर म्याऊं म्याऊं करके आती है और छींके से सामान उठाकर खाती है। फिर बहुत मज़े से गाने लगती है। मक्खन रोटी चावल दाल जी भर खाया कितना माल। और देखो सब बेचारे खर्राटे भर के सोते हैं। बच्चों में से सरला सबसे पहले उठती है और मक्खन की बर्तन को खाली देखकर हैरान हो जाती है। वह बाकी बच्चों को भी बुलाती है। सब समझ लेते हैं कि छींके में रखी सारी चीज़ें बिल्ली ने खा ली। बच्चे मिलकर बिल्ली को ढूँढने लगते हैं और उसे पकड़ लेते हैं। वह बिल्ली को मारना शुरू करते हैं और बिल्ली से पूछते हैं कि सारी चीज़ें वह क्यों खा गई? बिल्ली बोली कि अगर आप ऐसे सो जाएँगे तो मैं फिर से आऊँगी, फिर से खाऊँगी। बच्चे उसे मारने की कोशिश करते हैं, लेकिन बिल्ली भाग जाती है। तो ये थी कहानी थप रोटी थप दाल। तो अब हम आते हैं पाठ संबंधी क्रियाकलाप पर। प्रश्न नंबर एक, इस नाटक में बच्चे रोटी बनाने का खेल खेलते हैं। आप अपने साथियों के साथ कौन-कौन से खेल खेलते हैं बताइए। तो आपको नीचे चार लाइनें दी गई हैं, आपको बताना है कि आप अपने दोस्तों के साथ, अपने साथियों के साथ कौन-कौन से खेल खेलते हैं, उन खेलों के नाम लिखिए। प्रश्न नंबर दो, इस पाठ में हमने आटा, घी, दाल, दही, साग, चीनी, मक्खन आदि सभी चीज़ों को के बारे में पढ़ा है। क्या आप स्वाद के अनुसार खाने की चीज़ों के नाम को तालिका में भरने में हमारी मदद करेंगे? यानी कि आपको बताना है कि कौन सी चीज़ खट्टी है, कौन सी मीठी है, कौन सी नमकीन है तो कौन सी तीखी है। जैसे कि आटा। तो बताइए। अच्छा नहीं, आपको बताना है इस तरह की चीज़ों के नाम। ऐसी कोई चीज़ बताओ जो खट्टी है, जैसे कि इमली की चटनी। कोई चीज़ बताओ जो मीठी मीठी है, जलेबी। तो ऐसी ही खाने की चीज़ें आपको बतानी है, उनके स्वाद के हिसाब से उनको अलग अलग डब्बे में लिखना है। अब है प्रश्न नंबर तीन, नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। कौन कौन, पहला प्रश्न है, कौन कौन से पकवानों को गर्मा गर्म खाने में मज़ा आता है? तो आपको बताना है ऐसी कौन कौन सी चीज़ें हैं जिन्हें हम गर्म गर्म खाएँ तो बहुत अच्छी लगती है। हम्म, जैसे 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 गर्मा गर्म पूड़ी, भटूरे, पराठा, है ना, या गर्मा गर्म चाय। आप अपने आप से सोचिए, जो मुझे अच्छी लगती है मैंने आपको बताई। ऐसे ही प्रश्न नंबर दो, दूध से बनने वाली किन्हीं चार चीज़ों के नाम लिखिए। तो सोचिए कि कौन कौन सी चीज़ें हैं जो दूध से बनती हैं और आपको उनके नाम लिखने हैं। तो ये है बहुत आसान, इसलिए मैं बिल्कुल भी नहीं बताऊंगी। अब आते हैं प्रश्न नंबर चार। सरला ने कहा, मैं दही का मट्ठा चला दूंगी। दही का मट्ठा चलाने का मतलब है दही बिलोना या दही से लस्सी या छाछ बनाना। किन्हीं दो चीज़ों के नाम बताइए जिन्हें हम बिलोते हैं, घोलते हैं या फेंटते हैं। तो अगर आप कहानी ढंग से पढ़ते हैं तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पर दही का मट्ठा चलाने की बात की जा रही है। तो दही का मट्ठा चलाने का मतलब है दही को बिलोना, यानी कि उसमें उसे घुमा घुम उस, मतलब उसके अंदर मंधानी डालकर उसमें उसे गोल गोल घुमाना, जिससे कि वो लस्सी या छाछ जैसी पतली हो जाती है। ठीक है, तो अब आपको बताना है ऐसी और चीज़ों के नाम जिसे हम बिलोते हैं और कौन सी चीज़ें जिसे बिलोया जाता है। इस काम को करने में आपकी मम्मी आपकी बहुत अच्छे से हेल्प कर सकती है। दूसरा, घोलना। कौन सी चीज़ है जिसे घोला जाता है, जैसे कि मेहंदी घोली जाती है, है ना। फेंटना, फेंटने के लिए कौन सी चीज़ है जिसे हम फेंट कर बनाते हैं। सोचिए सोचिए सोचिए, जो लोग ऑमलेट खाते हैं वो तो आसानी से बता ही सकते हैं कि क्या है जिसे हम फेंटते हैं। तो ऐसी दो दो चीज़ें आप ढूंढिए और प्रश्न के उत्तर में लिख दीजिए। तो ये है आपकी आज की वर्कशीट। इस वर्कशीट को करने के लिए आपको बहुत अच्छे से एक बार ज़रूर थप्प रोटी थप्प दाल पाठ को पढ़ना है, ठीक है। और इसी के साथ याद कीजिएगा और धन्यवाद कीजिएगा आज के दिन डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी का, जिनकी वजह से हम अपने भारत में संविधान दिवस जो है मनाते हैं और नियमों और कानूनों के तहत अपनी जीवन जीवन को आसान होता हुआ देख सकते हैं। हम मिलेंगे कल, तब तक के लिए धन्यवाद।